नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ प्रियांशु शर्मा और आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया की खास पेशकश। आइए रुख करते हैं आज की तमाम खबरों पर।
उमरिया जिले में संचालित सभी छात्रावासों की स्थिति बेहतर बनाने के लिए पाली में आयोजित हुई एक दिवसीय कार्यशाला। उमरिया कलेक्टर ने कार्यशाला के दौरान सभी अधीक्षकों को दिए आवश्यक दिशा निर्देश। उमरिया कलेक्टर बुद्धेश कुमार वैद ने जिले के सभी छात्रावासों में रहकर पढ़ रहे बच्चों को बेहतर शिक्षा प्राप्त हो सके और उनका रहन सहन बेहतर तरीके से हो सके और बच्चों को कोई दिक्कत ना हो पाए, इन सभी बातों को लेकर पाली के नेताजी सुभाष चंद्र बोस कन्या छात्रावास में जिले के सभी अधीक्षकों के साथ कार्यशाला का आयोजन कर सभी को प्रशिक्षण दिया। साथ ही सभी को समझाते हुए बताया कि किस प्रकार से छात्रावासों को संचालित किया जाए। कलेक्टर बुद्धेश वैद ने यह भी कहा कि बच्चों को शासन से मिलने वाले शासकीय फंड और शासकीय सुविधाएँ बेहतर तरीके से दी जाए। हम आपको बता दें कि बीते दिनों ग्राम बेलसरा स्थित छात्रावास में कुछ बच्चे बेहोशी की हालत में पाए गए, जिसके बाद उक्त प्रकरण में कलेक्टर ने अधीक्षिका एवं डीपीसी को निलंबित कर दिया। इस घटना से आहत होकर कलेक्टर उमरिया ने जिले के सभी छात्रावासों के अधीक्षक से बैठक कर बच्चों के रहन सहन सहित पढ़ाई लिखाई को बेहतर बनाने इस कार्यशाला का आयोजन किया गया। कलेक्टर ने सभी को निर्देशित किया है कि बच्चे को किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ये हम सभी का कर्तव्य है। इस दौरान कलेक्टर ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस बालिका छात्रावास का निरीक्षण भी कलेक्टर ने किया, जहाँ सभी कुछ सही पाया गया, जिसे लेकर कलेक्टर ने छात्रावास को मॉडल छात्रावास बनाने की बात कही।
ये एक्चुअली जितने भी छात्रावास हैं हमारे, चाहे वो आदिवासी विकास विभाग के हो, चाहे वो स्कूल शिक्षा विभाग के हो, सभी छात्राओं का संचालन अच्छी तरह से किया जाए। सभी छात्राओं में जो छात्र छात्राओं को जो मूलभूत ज़रूरत की चीज़ें हैं, वो छात्रावास में अच्छे से मिले उनको। छात्रावास में जो रिमीडियल क्लासेस हैं, वो ठीक लगे और परीक्षा परिणाम जो है बच्चों का, वो बेहतर हो। कुल मिलाकर के एक दिवसीय हमने एक प्रशिक्षण सत्र जैसा रखा था, जिसमें सारी जो प्रबंधकीय बारीकियाँ हैं, सारे जो प्रपत्र भरे जाते हैं समय समय पर जो सारे सारे छात्रावासों की जो रेटिंग्स होती है स्टेट लेवल पर, उसमें हम कैसे अपना अच्छा काम भी करें और अच्छे काम का जो है सारा डेटा एंट्री वगैरह करें, इसके लिए हमने एक दिन की पूरी कार्यशाला रखी थी। और सारे जितने भी अधीक्षक हैं, वो सभी अधीक्षकों को इस बात के लिए सेंसिटाइज़ किया गया है कि जितने भी बच्चे हमारे छात्रावासों में रहते हैं, मुझे ये बताते हुए प्रसन्नता होती है कि उमरिया ज़िले में जितने भी छात्रावास हैं, उनमें हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेंसी है, कोई भी सीट्स खाली नहीं है, सभी छात्रावासों में बच्चे रहते हैं। निरंतर और नियमित समीक्षा करने से छात्रों को मिलने वाली सुविधाओं में विस्तार होता है, वो बेहतर तरीके से मिलती है और जो हमारे अधीक्षक हैं वो अच्छे से अपना काम करना सीखते हैं। तो जहाँ भी कोई कमियाँ रहती है, कोई गैप्स रहते हैं, तो उनको हम जो एक्सपर्ट्स रहते हैं उनके माध्यम से चर्चा करके दूर करने की कोशिश करते हैं। और जब विजिट्स करते हैं तो जो फील्ड से जो भी इश्यूज़ होते हैं वो भी हमारे सामने आते हैं, उसमें भी हमें पता चलता है कि हमको छात्रावासों में किस किस तरह की मूलभूत सुविधाओं की कमी है, उसको भी हमको शासकीय स्तर से, प्रशासन के स्तर से किस तरह से उसको सप्लीमेंट करना है, एड्रेस करना है। तो एक बार जब फील्ड फंक्शनरीज के साथ आप बैठ करके बात करते हैं, समझते हैं, तो फिर भी बहुत सारी कमियाँ जो है दूर होने में मदद करती है। मुझे।